दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे पता कर सकते हैं कि आपके AADHAR card में आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर है या नहीं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pavan kumar और आप देख रहे हैं internet tips यूट्यूब चैनल। सबसे पहले दोस्तों आपको जो है क्रोम ब्राउज़र ओपन करना होगा और वहाँ पे आपको टाइप करना होगा W W W dot uday dot G O V dot in. ये लिंक जो है आपको दोस्तों मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जो है वहां पे क्लिक करके इस वेबसाइट पे डायरेक्ट आ सकते हैं। अगर दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन के बटन को भी दबा लीजिए ताकि हमारे चैनल पर अपलोड होने वाली इस प्रकार की वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे दोस्तों मैंने जो है क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया है। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद मैं डायरेक्ट इस वेबसाइट पे यहाँ पे आ गया हूँ, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आपको यहाँ पे जो है एक ऑप्शन दिखाई देगा अपडेट आधार डिटेल। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे आपको क्लिक here पे यहाँ पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको जो है यहाँ पे अपना AADHAR card का नंबर डालना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना AADHAR card का नंबर डाल देता हूँ। अब आपको नीचे यहाँ पे ये कैप्चा डालना होगा, जहाँ ऊपर आपको दिखाई दे रहा है इमेज में। ये डालने के बाद आपको यहाँ पे सेंड ओटीपी पे जो है क्लिक करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे जो है एक नोटिस यहाँ पे आपके सामने निकल कर आ जाता है। इस नोटिस को आप जो है पढ़कर देख लेंगे। अगर ये नोटिस आपके सामने आ गया है तो इस नोटिस का दोस्तों आपका मतलब होगा कि आपका AADHAR card में जो है आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है। अगर आपके AADHAR card में नंबर रजिस्टर हो तो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी पहुंच जाता है, जो आपको जो है अगले पेज में टाइप करके अपने AADHAR card में जो है अपनी डिटेल को आप चेंज कर सकते थे। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे पता लग जाता है कि आपके AADHAR card में आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है। दोस्तों आप इस प्रकार से पता लगा सकते हैं। अगर दोस्तों ये वीडियो हमारी आपको पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को शेयर लाइक ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए, क्योंकि इस प्रकार की वीडियो हम अपने चैनल पे डेली अपलोड करते रहते हैं। उन वीडियो की नोटिफिकेशन अपने मोबाइल पे सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे अपने चैनल की एक नई वीडियो में, तब तक के लिए।